हेलो एवरीवन, वेलकम. आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक को कवर करने वाले हैं। आप जानते होंगे दैट का use, that is, that is का कॉन्ट्रैक्शन होता है दैट्स। जब हम दैट्स के साथ डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का यूज करते हैं तो उसका मीनिंग क्या होता है? तो हमेशा आप याद रखिएगा, जब आप दैट्स के साथ किसी डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर का यूज करते हैं तो, तो वो एज अ Conjunction के रूप में यूज होता है। जो ये Conjunction होता है ना, इनकी हिंदी मीनिंग बिल्कुल सिमिलर होता है और आप अपने डे टू डे कॉन्वर्सेशन में इसका यूज करते ही हैं। इसके हिंदी मीनिंग तो देखने में सिमिलर होता है, लेकिन ये अलग अलग सिचुएशन में ऐड किया जाता है, अलग इसके सेंटेंसेस बनते हैं। तो ये समझना बहुत ही ज़रूरी होता है कि किस जगह पे किस Conjunction का यूज़ करें। ये Conjunction भी है और, और साथ में डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स भी है, तो आपको दोनों की प्रैक्टिस बहुत ही अच्छी हो जाएगी। तो चलिए इसके साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा Conjunction है दैट्स वेयर। सबसे पहले आप डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स तो जानते होंगे, वेयर का यूज कहाँ किया जाता है। जब हम किसी प्लेस की बात करते हैं, जगह की बात करते हैं, तो वहां पर क्या यूज किया जाता है, वेयर का यूज किया जाता है। तो यहाँ पे हम दैट्स के साथ वेयर का यूज कर रहे हैं, तो ये एज अ Conjunction के रूप में यूज हुआ है। और इसका हिंदी मीनिंग क्या होता है, यही तो, वही तो, इसी जगह तो, उसी जगह तो। मतलब आप किसी प्लेस की बात कर रहे हो कि यही तो मैंने आपको कल देखा था, वही तो कल आप जा रहे थे, उसी जगह तो आपने इंग्लिश सीखी है, इसी जगह तो आप स्कूल गए थे। तो ऐसे वाले सेंटेंस, यही तो, वही तो, इसी जगह तो, उसी जगह तो, ऐसे वाले सेंटेंसेस के लिए आपको कौन से Conjunction का यूज करना है, दैट्स वेयर का यूज करना है। इसके बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल होता है, तो अगर आप ध्यान से देखते हैं तो आप ये भी यूज सीख जाएंगे। सबसे पहले हमारा है मैं वहीं तो जा रहा हूँ। मान लो आप, मान लो आप कहीं जा रहे हो, मैंने आपको जाते हुए देखा और मैंने आपसे पूछा आप कहाँ जा रहे हो, तो आप बोल रहे हो कि मैं मार्केट जा रहा हूँ, तो मैं बोल रही हूँ कि मैं वहीं तो जा रही हूँ, मतलब आप जहाँ जा रहे हो मैं भी वहीं जा रही हूँ। तो ऐसे वाले सेंटेंसेस के लिए वही तो आ रहा है ना, तो वही तो हमारे सेंटेंस में आ रहा है ना। तो ऐसे सेंटेंसेस आप अपने डे टू डे कॉन्वर्सेशन में बहुत ही ज्यादा बोलते हैं, मैं वहीं तो जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या यूज करना है, वही तो के लिए आपको सबसे पहले दैट्स वेयर का यूज करना है। ये हमारे वही तो के लिए दैट्स वेयर यूज कर दिए। मैं जा रहा हूँ, ये हमारा कौन सा टेंस है, ये हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस सेंटेंस है। तो मैं जा रहा हूँ के लिए बोलेंगे आई एम, जाने की English going, I am going, that's where I am going, वही तो मैं जा रहा हूँ। नेक्स्ट है रोहन उसी जगह तो खड़ा था, तो उसी जगह हम जगह की बात करें यानी कि दैट्स वेयर का यूज करेंगे। हम बोलेंगे दैट्स वेयर, ये हमारा क्या है, Conjunction है, दैट्स वेयर हमारा Conjunction है। दैट्स वेयर रोहन खड़ा था, रोहन खड़ा था यानी कि पास्ट की बात कर रहे हैं, तो हम बोलेंगे Rohan was standing, Rohan was standing, Rohan वहीं तो खड़ा था। That's where Rohan was standing, Rohan उसी जगह तो खड़ा था।
नेक्स्ट है, हम यहीं तो मिले थे उस दिन। आपको याद नहीं है, हम यही तो मिले थे उस दिन। तो यही तो यानी कि आप प्लेस की बात बोल रहे हो ना, प्लेस पे आप किसी प्लेस पे मिले थे तो उस प्लेस के बारे में बता रहे हो, यानी कि दैट्स वेयर का यूज करेंगे। That's where as a conjunction के रूप में यूज किया है। दैट्स वेयर हम मिले थे, यानी कि यहाँ पर कोई काम कंप्लीट होने के बाद तो हो चुका है, तो पास्ट परफेक्ट वाले सेंटेंस है। वी हैड मेट उस दिन, यानी कि दैट डे, दैट डे। तो हम बोलेंगे हम यही तो मिले थे उस दिन, that's where we had met that day. तो इस तरह से आप सेंटेंसेस को बना सकते हो। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है इसी जगह तो मैंने आपको पहली बार देखा था। इसका आंसर आपको करना है कमेंट बॉक्स में। तो इसी जगह तो के लिए भी आपको दैट्स वेयर का यूज करना है। देन आपको पहली बार देखा था, इस, इस सेंटेंस को आप टेंस के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। नेक्स्ट हमारा Conjunction है दैट्स विच। दैट्स विच का मतलब होता है वही चीज तो, मतलब आ, यहाँ पर जो विच आप देख रहे हैं ना, ये क्या है हमारा डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स है। और विच का हम यूज करते हैं जब चॉइस पूछनी होती है, किसी की चॉइस पर पूछनी होती है, तब हम विच का यूज करते हैं। कलर डू यू लाइक, आपको कौन सा रंग चाहिए, तो इस तरह से हम विच का यूज करते हैं किसी की पसंद पूछने के लिए, चॉइस पूछने के लिए। लेकिन जब हम एज अ Conjunction के रूप में इसका यूज करते हैं तो होता है वही चीज तो। यहाँ भी हम चॉइस की बात करेंगे, जैसे कि हमारा फर्स्ट सेंटेंस है वही चीज तो राहुल खरीदना चाहता है। मतलब जो चीज आपने देखा है ना, आपको मान लो आपको कोई चीज पसंद आ गई, अब वही आपका फ्रेंड आकर देखा, देख रहा है कि आपको वो चीज पसंद आ गई और वो उसी टाइम बोल रहा है वही चीज तो राहुल खरीदना चाहता है। मतलब जो चीज आपने पसंद की है ना, वही चीज राहुल खरीदना चाहता है, ऐसे वाले सेंटेंस है। तो आपकी चॉइस है वो, आपने जो खरीदा है वो आपकी चॉइस है। तो यहाँ भी हम चॉइस की बात करेंगे, विच का मतलब चॉइस पूछने के लिए। तो जैसे वही चीज तो राहुल खरीदना चाहता है, तो हम सबसे पहले बोलेंगे वही चीज, यानी कि दैट्स विच का यूज करेंगे, दैट्स विच। उसके बाद राहुल खरीदना चाहता है, चाहता है यानी कि वांट का यूज करेंगे, तो बोलेंगे राहुल और वांट। राहुल हमारा थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसलिए वांट्स का यूज करेंगे to buy. That's which Rahul wants to buy, वही चीज तो राहुल खरीदना चाहता है। नेक्स्ट, वही चीज तो हम लोग देखने जा रहे हैं, मतलब जो चीज आप देख चुके हैं ना वही चीज तो हम देखने जा रहे हैं, वही चीज यानी कि दैट्स विच हम लोग देखने जा रहे हैं, यानी कि we are going to see, we are going to see, हम देखने जा रहे हैं, that's which we are going to see, वही चीज तो हम देखने जा रहे हैं। नेक्स्ट, वही चीज, वही चीज तो वो खा रही है, जो चीज आपको पसंद है ना वही चीज तो वो खा रही है, तो वही चीज की बात कर रही है, यानी कि दैट्स विच का यूज करेंगे, बोलेंगे दैट्स विच। देन वह खा रही है, यानी कि she is eating, she is eating, वह खा रही है। तो इस तरह से आप सेंटेंसेस को बना सकते हैं। जब वही चीज़ तो आपके सेंटेंस में चॉइस की बात करें तो वहाँ पर दैट्स विच का यूज़ कर सकते हैं एज अ Conjunction के रूप में। एक सेंटेंस है, वही चीज़ तो वे लोग लेना चाहते हैं, वही चीज़ तो वे लोग लेना चाहते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट हमारा डब्ल्यू नेक्स्ट हमारा Conjunction है दैट्स हु। दैट्स के साथ हु का हम यूज करते हैं तो उसका हिंदी मीनिंग क्या होता है? वही तो या उसने ही तो। हु यानी कि कौन। जब हम किसी पर्सन के बारे में बात करते हैं, हु का मतलब क्या होता है? कौन। जब हमें पर्सन के बारे में पूछना होता है तब हम उसमें हु का यूज करते हैं। और इसमें भी सेम वही प्रोसेस लागू होता है, इसमें भी वही प्रोसेस यूज करेंगे। कौन, यहाँ पे भी सब्जेक्ट का जिक्र नहीं किया रहेगा। जैसे कि हमारा सेंटेंस देखिए, वही तो पैसे दे रहा था, मतलब यहाँ सब्जेक्ट के बारे में तो पता नहीं है, हम बोले वही तो पैसे दे रहा था, वही कौन है, क्या नाम है उसका, हम वो जिक्र नहीं कर रहे, हम सब्जेक्ट का जिक्र यहाँ नहीं किए हैं, वही तो बोल रहा है, इसीलिए इसमें हु का यूज किया जाता है। हम बोलेंगे दैट्स हु, यहाँ पे सब्जेक्ट के बारे में आपको नहीं पता है इसलिए हु का यूज करते हैं। दैट्स हु पैसे दे रहा था यानी कि वॉज गिविंग, देना यानी कि गिव, गिव में आईएनजी लगा देंगे, giving money. That's was giving money, वही तो पैसे दे रहा था। नेक्स्ट, वही तो तुमसे बात करना चाहता था, वही तो मतलब वही पर्सन, पर्सन का लेकिन जिक्र नहीं किया गया है, ठीक है। तो वही तो जो बोल रहे हैं ना, उसके लिए हम क्या यूज करेंगे? दैट्स हु का यूज करेंगे। दैट्स हु, वो तुमसे बात करना चाहता था, यानी कि यहाँ पर हु आपका सब्जेक्ट के रूप में यूज किए हैं। देन इसमें हम चाहने यानी कि वांट का यूज करेंगे। अब पास्ट है तो वांटेड का यूज हो जाएगा, पास्ट के लिए वांट का सेकेंड फॉर्म वांटेड का यूज करते हैं। टू बात करना यानी कि टॉक, टॉक टू यू। तुम्हारा फुल सेंटेंस कंप्लीट हुआ, that's who wanted to talk to you, वही तो तुमसे बात करना चाहता था। नेक्स्ट है, उसने ही तो कल मेरी मदद किया था, उसने ही तो कल मेरा मदद किया था, तो उसने यानी कि दैट्स हु, दैट्स हु, उसने मेरी मदद की थी। मदद यानी कि हेल्प, हेल्प का सेकंड फॉर्म क्या हो जाता है? हेल्प, क्योंकि किया था हम बोले पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। मी कल यानी कि यस्टरडे, तो हमारा सेंटेंस कंप्लीट हुआ that's who helped me yesterday, उसने ही तो मेरी कल मदद की थी। नेक्स्ट है, उसने ही तो मुझे ठगने की कोशिश किया, उसने ही तो मुझे ठगने का कोशिश किया, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट हमारा Conjunction क्या है? नेक्स्ट हमारा Conjunction है दैट्स हाउ। दैट्स हाउ का मतलब होता है इसी तरह तो, इसी तरह तो मैंने कंप्यूटर चलाना सीखा, इसी तरह तो मैंने क्रिकेट खेलना सीखा, इसी तरह तो मैंने फोन चलाना सीखा। तो इसी तरह तो आप बता रहे हो, किसी प्रोसेस के बारे में बता रहे हो, प्रक्रिया के बारे में बता रहे हो, यानी कि उसमें दैट्स हाउ का यूज करेंगे। जैसे अगर आपको बोलना हो इसी तरह तो आप लोग अंग्रेजी सीखोगे, तो मैं प्रोसेस बता रही हूँ ना कि इंग्लिश सीखने के क्या प्रोसेस है, इसी तरह तो आप लोग इंग्लिश सीखोगे, तो इसी तरह तो जो मैं बोल रही हूँ ना उसके लिए हम क्या यूज करेंगे, दैट्स हाउ का यूज करेंगे। spoken english में इसका यूज बहुत ही ज्यादा यूज होता है, इसीलिए इसे सीखना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो बोलेंगे that's how then you will सीखोगे। तो यहाँ पर फ्यूचर की बात करें इसलिए विल का यूज किए। यू विल वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लर्न इंग्लिश। हमारा सेंटेंस हुआ that's how you will learn English, इसी तरह तो आप लोग इंग्लिश सीखोगे। नेक्स्ट है इसी तरह तो राहुल अपना फोन खो दिया। इसी तरह तो राहुल अपना फोन खो दिया, इसी तरह तो यानी कि दैट्स हाउ किसी प्रक्रिया की बात कर रहे हैं ना, तो दैट्स हाउ देन राहुल अपना फोन खो दिया, यानी कि ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट वाले सेंटेंस है, तो बोलेंगे राहुल खोना यानी कि लॉस, लॉस का सेकेंड फॉर्म क्या हो जाता है, लॉस्ट हो जाता है, लॉस्ट हिज फोन। तो हमारा सेंटेंस क्या बन गया, that's how Rohan lost his phone, इसी तरह तो राहुल अपना फोन खो दिया। नेक्स्ट है इसी तरह तो सब लोग अंग्रेजी की अभ्यास करते हैं, जैसे आप लोग करते हैं ना बोल बोल कर, इसी तरह तो सब लोग अंग्रेजी का अभ्यास करते हैं। तो इसी तरह तो यानी कि दैट्स हाउ का यूज करेंगे, दैट्स हाउ देन सब लोग अंग्रेजी की अभ्यास करते हैं, सब लोग यानी कि that's how everybody practices English, इसी तरह तो सब लोग अंग्रेजी के अभ्यास करते हैं। नेक्स्ट, इसी तरह तो तुम तैरना सीख सकते हो, इसी तरह तो तुम तैरना सीख सकते हो। यहाँ पर पॉसिबिलिटी किसी की एबिलिटी बता रहे हो, यानी कि कैन का यूज करेंगे। इसका सेंटेंस फ्रेम करके इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट हमारा Conjunction है दैट्स व्हाट। दैट्स व्हाट का मतलब होता है यही तो, वही तो, यही बात तो, वही बात तो, यानी कि व्हाट का मतलब होता है क्या, व्हाट का मतलब होता है क्या, लेकिन यहाँ पर क्या के लिए यूज नहीं करेंगे। जब हम किसी बात की बात करेंगे यानी कि थिंग्स की, किसी थिंग्स की बात करेंगे तो उसमें हम क्या यूज करेंगे, व्हाट। वही तो मैं कह रहा था, मतलब नॉन लिविंग थिंग्स की आप बात कर रहे हो, ठीक है, व्हाट, दैट्स व्हाट का यूज करोगे नॉन लिविंग थिंग्स के लिए। वही तो मैं कह रहा था, वही तो वो तुम्हें समझा रहा था, वही तो उसने बोला था, वही तो मुझे नहीं पता था। तो ऐसे वाले सेंटेंस जो आप नॉन लिविंग थिंग्स की बात करते हो तो वहां पर दैट्स व्हाट का यूज करते हैं। तो इसका सेंटेंस कैसे बनाएंगे, वही तो मैं कह रहा था, वही तो यानी कि किसी बात की बात करें, नॉन लिविंग थिंग्स है तो दैट्स व्हाट का यूज करेंगे, दैट्स व्हाट। देन मैं कह रहा था यानी कि आई वॉज, कहने का हो जाता है से, से में आई एन जी लगा देंगे सेइंग, तो हमारा सेंटेंस होगा that's what I was saying, वही तो मैं कह रहा था। नेक्स्ट है यही तो तुम मुझे समझा रहे थे, यही तो तुम उसे समझा रहे थे, यही तो यानी कि दैट्स व्हाट, दैट्स व्हाट तुम उसे समझा रहे थे यानी कि यू वर, ये हमारा पास्ट का सेंटेंस है इसलिए वर का यूज किए हैं, making him understand, that's what you are making him understand, यही, यही तो तुम उसे समझा रहे थे। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा है वही बात तो मुझे नहीं पता थी, वही बात तो यानी कि दैट्स what ये हमारे एक तरह से स्ट्रक्चर भी है। स्ट्रक्चर के रूप में भी इसका यूज़ किया जाता है। एडवांस इंग्लिश जब हम बोलते हैं तो इसका यूज़ बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। दैट्स व्हाट मुझे नहीं पता था, यानी कि हमारा पास्ट इंडेफिनिट का नेगेटिव सेंटेंस है तो बोलेंगे डिडंट नो। तो हमारा सेंटेंस कंप्लीट हुआ that's what I didn't know, यही बात तो मुझे नहीं पता थी। नेक्स्ट, यही बात तो मुझे तुम्हारी पसंद नहीं है, यही बात तो मुझे तुम्हारी पसंद नहीं है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट हमारा Conjunction है दैट्स वाई। दैट्स वाई का मतलब होता है इसलिए तो। वाई का यूज करते हैं जब हम किसी रीजन के बारे में पूछते हैं। रीजन के बारे में पूछने के लिए आपको दैट्स वाई का यूज करना होता है। यहाँ भी आपको रीजन पूछना है, ठीक है। दैट्स वाई का यूज किया यानी कि आप रीजन पूछोगे, इसलिए, इसलिए रीजन पूछ रहे हैं, ठीक है। जैसे कि हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, इसलिए तो मैंने जल्दी काम पूरा किया। कोई रीजन है ना, कोई रीजन है मेरे पास, शायद शादी में जाना है इसलिए मैंने जल्दी काम खत्म कर लिया, तो, तो रीजन मेरे पास है, तभी हम उसमें दैट्स वाई का यूज करेंगे। बोलेंगे दैट्स वाई मैंने जल्दी अपना काम पूरा कर लिया, तो बोलेंगे आई कंप्लीटेड। कंप्लीट हमारा फर्स्ट फॉर्म हो गया, सेकेंड फॉर्म कंप्लीटेड हो गया। माय वर्क यानी कि मेरा काम, सून यानी कि जल्दी। तो हमारा सेंटेंस हुआ that's why I completed my work soon, इसलिए तो मैंने जल्दी काम पूरा किया। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है इसलिए तो वो रो रही है, तुमने उसे मारा होगा इसलिए तो वो रो रही है, तो मतलब उसके रोने का कोई रीजन है, तो हम बोलेंगे दैट्स वाई। रीजन के लिए हम क्या यूज करेंगे, दैट्स वाई का यूज करेंगे। दैट्स वाई वह रो रही है यानी कि शी इज, रोना यानी कि क्राई, क्राई में आई एन जी लगा देंगे तो हो जाएगा crying. That's why she is crying, इसलिए तो वह रो रही है। नेक्स्ट है इसलिए तो हम लोग पिज्जा नहीं खाते, पिज्जा खाना अच्छी बात नहीं है, इसलिए तो हम लोग पिज्जा नहीं खाते, रीजन है, तो इसलिए यानी कि दैट्स वाई का यूज करेंगे रीजन के लिए। हम लोग पिज्जा नहीं खाते, बोलेंगे वी डोंट, डोंट यानी कि नहीं खाना, यानी कि मत वाला यूज किया गया है, ईट पिज्जा। हमारा फुल सेंटेंस कंप्लीट हुआ, that's why we don't eat pizza, इसलिए तो हम लोग पिज्जा नहीं खाते। नेक्स्ट है इसलिए तो तुम रोज टहलते हो, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। नेक्स्ट हमारा Conjunction है दैट्स हुम। दैट्स हुम का मतलब होता है उसी को, तो ये आप किसी पर्सन के लिए यूज करते हो, ठीक है। पर्सन की बात करेंगे तो हम यहाँ पर क्या यूज करेंगे, दैट्स हुम का यूज करेंगे। जैसा मेरा फर्स्ट सेंटेंस है उसी को तो राहुल पीट रहा था, मतलब किसी पर्सन की बात कर रहे हो ना, किसी पर्सन को राहुल पीट रहा होगा तो उसी को तो राहुल पीट रहा था, पर्सन की बात करें इसलिए बोलेंगे दैट्स होम। सारे Conjunction अलग अलग सिचुएशन में यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो सिचुएशन आप समझिए किस सिचुएशन में किसका यूज किया जाता है। दैट्स होम राहुल पीट रहा था यानी कि राहुल वॉज, पीटना यानी कि बीट, बीट में आईएनजी लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, beating. That's whom Rahul was beating, उसी को तो राहुल पीट रहा था। नेक्स्ट है उसी को तो मैंने पैसा दिया था, तो उसी को यानी कि दैट्स whom, that's whom मैंने पैसा दिया था, यानी कि आई गेव मनी। ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट वाले सेंटेंस था, इसलिए सब्जेक्ट बाद वी टू का यूज किए। तो बस सेंटेंस हुआ that's whom I gave money, उसी को तो मैंने पैसे दिया था। नेक्स्ट, उसी को तो अमन पार्टी में देखा था। उसी को तो यानी कि किसी पर्सन की बात करें इसलिए दैट्स हुम का यूज करेंगे, बोलेंगे दैट्स हुम अमन पार्टी में देखा था, यानी कि अमन देखा था। कौन सा सेंटेंस हुआ? ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट वाले सेंटेंस हुआ जिसमें हम सब्जेक्ट के बाद वी टू का यूज करेंगे। तो हम बोलेंगे Aman saw at the party, मतलब पार्टी में देखा था। That's whom Aman saw at the party, उसी को तो अमन पार्टी में देखा था। नेक्स्ट है उसी को तो मैं खोज रहा था, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। Next and the last conjunction है हमारे दैट्स व्हेन। दैट्स व्हेन का मतलब होता है उसी समय तो, यानी कि व्हेन का यूज कर देते हैं तो ये तो टाइम के लिए यूज होगा ही। व्हेन का यूज हम टाइम के लिए करते हैं ये तो हमें पता है, तो यानी कि दैट्स व्हेन का यूज करेंगे उसी समय से के लिए। जैसे उसी समय तो मैंने तुम्हें फोन किया था, जब आपने मुझे फोन किया था उसी समय तो मैंने तुम्हें फोन किया था, तो उसी समय यानी कि दैट्स व्हेन, समय यानी कि व्हेन का यूज होगा। दैट्स व्हेन मैंने तुम्हें फोन किया था, यानी कि आई कॉल्ड, पास्ट इंडेफिनिट के सेंटेंस से सब्जेक्ट प्लस वी टू का यूज करेंगे, called you. That's when I called you, उसी समय तो मैंने तुम्हें कॉल किया था। नेक्स्ट है उसी समय तो राहुल घर गया, उसी समय तो राहुल घर गया, तो हम बोलेंगे दैट्स व्हेन राहुल घर गया, यानी कि राहुल, यहाँ पर वी टू का यूज करेंगे, जाने का होता है गो, गो का सेकेंड फॉर्म क्या हो जाता है, वेंट हो जाता है। तो that's when Rahul went to house, उसी समय तो राहुल घर गया, that's when Rahul went to house. Next है उसी समय तो हम लोग टीवी देख रहे थे, उसी समय तो हम लोग टीवी देख रहे थे, तो उसी समय के लिए क्या यूज करेंगे, दैट्स व्हेन का यूज करेंगे। हम लोग टीवी देख रहे थे यानी कि वी वर देख रहे थे, यानी कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस वाला सेंटेंस है जिसमें, जिसमें वाज वर के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगता है, तो वर वॉचिंग टीवी हो जाएगा। तो हमारा सेंटेंस होगा that's when we were watching TV, उसी समय तो हम लोग टीवी देख रहे थे। नेक्स्ट है उसी समय तो तुम सब्जी खरीद रहे थे, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो गाइस जितने भी मैंने आपको दैट्स के यूजेस बताए ना, बस इतना ही दैट्स के यूजेस होता है डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स के साथ। आप डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स के साथ what, where, which, who, how, when, why, ये सबका यूज कर सकते हैं एज ए Conjunction के रूप में। इन सब का यूज किसमें किया जाता है, Conjunction के रूप में। दो सेंटेंसेस को आपस में कनेक्ट करने का काम करता है Conjunction. तो आप इन सब का यूज Conjunction के रूप में करते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इस तरह के सेंटेंसेस आप अपनी डे टू डे लाइफ में बहुत ही ज़्यादा करते हो, लेकिन इसकी इंग्लिश ना पता होने के कारण जो हमारी इंग्लिश आती भी है ना तो वो भी हम भूल जाते हैं। तो आज से आपको ये कोई दिक्कत नहीं रहेगी, आप बहुत ही अच्छे से सीख गए होंगे। और जो जो मैंने आपको होमवर्क दिया उसे ज़रूर सॉल्व करें, उसका आंसर ज़रूर कमेंट बॉक्स में करें।
आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बताना बिल्कुल भी ना भूलें। इसे लाइक ज़रूर करें क्योंकि आप लोगों की एक लाइक से हमें, हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है ऐसे ही नई नई कंटेंट लाने की। तो आप लाइक ज़रूर करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी करें ताकि आप लोग की तरह और भी स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ पाए और हम और भी अच्छे से प्रैक्टिस कर पाए, new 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 topic को कवर कर पाए। अगर आपको हमारी Conjunction वाली वीडियोस को विजिट करना है जिसमें मैंने फुल Conjunction आपको बताया है, आप लेफ्ट साइड क्लिक करके आप हमारे Conjunction वाली वीडियोस को विजिट कर सकते हैं और राइट साइड क्लिक करके आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर जो टॉपिक आप देखना चाहते हैं वो टॉपिक वाली वीडियोस आपको मिल जाएगी, क्योंकि मैंने आप लोगों के लिए बहुत सारे टॉपिक पे वीडियोस बना रखी हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बेल आइकॉन जरूर क्लिक करेंगे ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप एक वीडियोस मिस ना करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।